नमस्कार, गुड मॉर्निंग बच्चों, नमस्कार। आज की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है। और आज का जो सेशन रहने वाला है ये बायोलॉजी का फर्स्ट सेशन हमारा रहने वाला है। इससे पहले मैंने बायोलॉजी की एक वीडियो बनाई है, लेकिन फुल ऑन क्लास वाइज नहीं बनाई है। आज हम बात करने वाले हैं जैव प्रक्रम की, यानी लाइफ प्रोसेस की। तो लाइफ का क्या प्रोसेस होता है, कैसा वर्किंग रहती है, आज की इस क्लास में हम जानने वाले हैं। अगर बच्चों आप हमारी क्लास में फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं जैव प्रक्रम की। यहां पर हम बात करने वाले हैं लाइफ प्रोसेस की। तो आज की ये वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें। इसमें मैं आपको इन फ्यूचर की क्लासेस के अंदर आपको ह्यूमन बॉडीज के एनाटॉमीज आपको बताने वाला हूं, जिसके अंदर हर एक पार्ट्स की हम बात करने वाले हैं। तो चलिए आज की इस क्लास को शुरू कर लेते हैं। तो चलिए बच्चों आज की इस क्लास को शुरू करते हैं। यहां पर आज हम बात करने वाले हैं फर्स्ट, यहां हमारे सामने क्या आता है, जैव प्रक्रम। जैव प्रक्रम क्या है, तो इसकी अगर हम बात करें तो यहां पर हमारे सामने इसकी फुल ऑन जो डेफिनेशन है वो हमारे सामने यहां पर लिखी गई है कि वह सभी प्रक्रम जो संयुक्त रूप से जीव के अनुसरण का कार्य करते हैं वह जैव प्रक्रम कहलाते हैं। यानी लाइफ प्रोसेस क्या है, व्यक्ति की लाइफ को या किसी भी पार्टिकल्स की लाइफ को चलाने के लिए जो लाइफ साइकिल है उसको जैव प्रक्रम कहा जाता है। ये किस टाइप से वर्किंग करता है, तो जैव प्रक्रम को यहां पर कितने भागों में बांटा गया है, पोषण, श्वसन, वहन एंड उत्सर्जन। यानी कि हमने कुछ भी खाया, सांस ली हमने, इसके बाद में उसका वहन करा और उसका उत्सर्जन करा, तो ये सभी पार्टिकल्स यहां पर आते हैं। यहां पर हम पोषण की बात करते हैं कि भोजन ग्रहण करना, उसे पचाने का और अपचाने का और अवशोषण एवं शरीर द्वारा अनुरक्षण के लिए उसका उपयोग करना पोषण कहलाता है। यानी कुछ भी हम पार्टिकल्स खा रहे हैं, कुछ भी अणुओं को हम ले रहे हैं, कुछ भी एटम्स हम ले रहे हैं मुंह के जरिए, तो वो सभी पोषण हम हमारे भोजन के रूप में लेते हैं, पचाने के लिए, खाने के लिए लेते हैं, तो वो पोषण कहलाता है। पोषण के हिसाब से इनको दो भागों में डिवाइड किया गया है, जिसमें स्वपोषी और विषमपोषी। स्वपोषी और विषमपोषी यहां पर हम बात करते हैं। देखिए इसको दो भागों में बांटा गया है, तो जिसमें यहां पर हमारे सामने पोषण के हिसाब से आता है स्वपोषी और विषमपोषी। स्वपोषी वह सभी पोषण तरीका जिसमें जीव अपने आसपास के वातावरण में उपस्थित सरल जैविक पदार्थ जैसे CO2, पानी और सूर्य के प्रकाश से अपना भोजन स्वयं करता है, जैसे हरे पेड़ पौधे। यानी वह जीव जो स्वपोषी, जैसे नाम से ही विख्यात है स्वपोषी, यानी स्वयं ही अपना भोजन बनाता है, वह किसी थर्ड पार्टी दूसरे पर डिपेंडेंट नहीं रहता है। ऐसे जीव या ऐसे जीव जो स्वयं अपना भोजन बना रहे हैं उसे स्वयंपोषी कहते हैं, जिसके अंदर पेड़ पौधे जो कि सूर्य के प्रकाश से भोजन बना रहे हैं, जल से भोजन बना रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन को ले रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड इनके जरिए अपना भोजन ग्रहण करते हैं, तो वह सभी स्वयंपोषी कहलाएंगे। विषमपोषी वह सभी जीव जो दूसरे से अपना भोजन ग्रहण करते हैं। या डेफिनेशन हमारे सामने क्या आती है कि पोषण का वह तरीका जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं नहीं बनाता है बल्कि वह अपने भोजन के लिए अन्य जीव पर निर्भर रहता है, वह विषमपोषी कहलाते हैं। जिसके अंदर एक तो मनुष्य, हम खुद भी दूसरे पर डिपेंड रहते हैं, अन्य जानवर, आप अन्य जीव को देख सकते हैं जिसमें एनिमल्स आ जाते हैं, ऐसे काफी पार्टिकल्स आते हैं, ऐसे काफी एनिमल्स आते हैं, ऐसे काफी ह्यूमन बॉडीज भी जो आती है जो सभी दूसरे पर डिपेंडेंट रहती है, तो वह सभी विषमपोषी कहलाते हैं। चलिए यहाँ पर स्वयंपोषी की हम बात करते हैं। स्वयंपोषी में हरे पौधे यहाँ पर आते हैं। हरे पौधों में तथा जीवाणुओं जो कि प्रकाश संश्लेषण से अपना भोजन ग्रहण करते हैं, वैसे जीवाणु वह सभी स्वयंपोषी कहलाते हैं। तो यहां पर बच्चों हम बात करते हैं, नीचे की ओर बढ़ते हैं, तो यहां हमारे सामने आता है प्रकाश संश्लेषण, यानी प्रकाश के जरिए जो ऊर्जा शरीर में उत्पन्न की जाती है उसे प्रकाश संश्लेषण कहा जाता है। यानी वह प्रक्रम जिसमें स्वयंपोषी बाहर के लिए पदार्थों को ऊर्जा को संचित रूप में परिवर्तित कर लेता है और यह पदार्थ कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल के रूप में ली जाती है, जो सूर्य के प्रकाश तथा क्लोरोफिल की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है। यानी कि वो CO2 और ऑक्सीजन के CO2 और जल के जरिए वो सभी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है और उसके जरिए वो यहाँ पर ऑक्सीजन को छोड़ते हैं, तो वो जो क्रिया है प्रकाश संश्लेषण की, उस क्रिया को यहाँ पर बताया गया है। इसी के साथ ही प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक कच्ची सामग्री क्या है, यानी रॉ मटेरियल क्या है। तो चलिए रॉ मटेरियल की बात करते हैं। यहां पर आता है सूर्य का प्रकाश, जो कि रॉ मटेरियल के रूप में यूज में लिया जाता है, सूर्य से प्रकाश आ रहा है। इसके बाद में क्लोरोफिल आ गया, कार्बन डाइऑक्साइड जो कि हमारे वातावरण में है। इसके बाद में स्थानीय पौधे जैसे वायुमंडल से प्राप्त करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को वायुमंडल से प्राप्त करते हैं, और जल जो कि पौधे अपने जड़ों के माध्यम से, मिट्टी से, जमीन से वो जल को प्राप्त करते हैं, या रंध्रों के माध्यम से, वो बूंदों के माध्यम से भी प्राप्त करते हैं, तो वो जल आ चुका है। प्रकाश, ये सभी इसके रॉ मटेरियल है। रॉ मटेरियल इसलिए कि जो चीजें हम खाने के लिए, जैसे अगर आप कभी खाना बनाते हैं तो खाना बनाने के लिए अगर आपने रोटी बनाना है तो आटे की जरूरत पड़ती है, नमक की जरूरत पड़ती है। कुछ व्यक्ति नमक नहीं खाते उनकी बात अलग है, लेकिन नमक की जरूरत पड़ती है, पानी की जरूरत पड़ती है। तो रॉ मटेरियल में क्या आ गया, आटा, नमक, पानी, तो इन सभी को मिक्स करके जब हम आटा गूंदते हैं, आटा बनाते हैं, तो वो जो रॉ मटेरियल हमने यूज में लिए वह सभी इस टाइप से आते हैं। तो वैसे ही प्रकाश संश्लेषण में ये सभी रॉ मटेरियल यूज में लिए जाते हैं, यानी कि कच्ची सामग्री। इसी के साथ हम बात करते हैं कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान निम्नलिखित घटनाएं होती है। तो क्या घटनाएं होती है? क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश ऊर्जा को आवेशित करता है और प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में, प्रकाशीय ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित करता है और जल अणुओं का हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन में अपघटन होता है। यानी कि प्रकाश के जरिए वो जो प्रकाशीय ऊर्जा है उसको रासायनिक ऊर्जा में कन्वर्ट कर लेते हैं शरीर में जाने के बाद, यानी पेड़ पौधों के जरिए, और उसके बाद में यहां पर क्या किया जाता है, हाइड्रोजन को ऑक्सीजन में कन्वर्ट किया जाता है, क्योंकि पेड़ पौधे ऑक्सीजन को छोड़ते हैं तो ऑक्सीजन में कन्वर्ट किया जाता है। तो यह क्रियाएं यहां पर होती है और कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट में अपचयन होता है। तो इस टाइप से यहां पर ये इसकी कुछ घटनाएं होती है। इसी के साथ बात करते हैं अब हम रंध्र की, यानी स्टोमेटा की। तो पत्तियों की सतह में क्षुद्र छिद्र होते हैं जिन्हें रंध्र कहा जाता है। कोई भी पत्ता आप देखें, उसको माइक्रोस्कोप से या कैसे भी देखें तो उन पत्तों में कुछ छोटे छोटे छेद पाए जाते हैं, उनको रंध्र कहा जाता है, यानी स्टोमेटा कहा जाता है। रंध्र के कार्य क्या होते हैं? यह प्रकाश संश्लेषण के लिए गैसों का आदान प्रदान इन्हीं छेदों के जरिए करते हैं, यानी कि वह ऑक्सीजन को छोड़ते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं, तो वह इन्हीं रंध्रों के माध्यम से किया जाता है। वहीं वाष्पोत्सर्जन की क्रिया भी यहाँ इन्हीं के जरिए की जाती है, इन रंध्रों के जरिए, यानी जल को भी छोड़ने का जो काम है, जल को भाप के रूप में छोड़ने का काम है, वो भी इन रंध्रों के जरिए किया जाता है। तो यहां पर रंध्र देख सकते हैं कि कुछ इस टाइप से हमारे सामने यहां पर यह आता है। आपको अगर इसको जूम करके मैं आपको बताऊं, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा हो तो यहां पर आप देखें, इसको देखिए, ये कुछ इस टाइप से हमारे सामने यहाँ आता है और ये होता है हमारा रंध्र। ये छेद जो है ये है रंध्र छेद, इसके जरिए ही जल को छोड़ा जाता है। यहाँ पर इसके जरिए ही कुछ गैसों का आदान प्रदान होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का एंड ऑक्सीजन का, इन्हीं छेदों के जरिए होता है। और ये रंध्र का द्वार है, यहाँ पर रंध्र कोशिका होती है। तो कुछ इस टाइप का यहाँ पर हमें ये देखने को मिलता है। और अगर हम बात करें, इस चित्र में रंध्र को हमने समझाया हुआ है। अब बात करते हैं यहाँ पर विषमपोषी की, यानी विषमपोषी क्या होते हैं। विषमपोषी में आज हम बात करने वाले हैं इस क्लास के अंदर केवल अमीबा की। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम ह्यूमन बॉडीज में आएंगे, जिसमें हम आपको बात करने वाले हैं डाइजेस्टिव सिस्टम की, यानी पाचन तंत्र की। इसके ऊपर एक वीडियोज हम पहले भी लेकर आए हैं, लेकिन अगर आपने वो वीडियोज नहीं देखी तो फिर भी हम वीडियोज आपके लिए लाने वाले हैं। चलिए यहाँ पर विषमपोषी की अब हम बात करते हैं। तो यहां पर हम बात करते हैं कि विषमपोषी क्या होता है। विषमपोषी को यहां पर तीन भागों में डिवाइड किया गया है, थ्री विभाजन किए गए हैं, जिसमें प्राणी संपोषण करता है, यानी ऐसे इनमें जीव संपूर्ण भोजन का अंतर्ग्रहण करते हैं तथा अपने शरीर के अंदर होता है, यानी अमीबा जैसे कोई भी पार्टिकल्स हमने लिया तो अपने शरीर के अंदर ही उसका अंतर्ग्रहण कर लेते हैं, उसका उत्सर्जन नहीं किया जाता है, तो वो क्या होता है, प्राणी संपोषण।
और मृत पोषण क्या होता है? मृत जीवी अपना भोजन मृत जीवों के सड़े गले पदार्थों से प्राप्त करते हैं, यानी ऐसे जो जीव जो सड़े गले पदार्थों से यानी मृत चीज से अपना भोजन प्राप्त करते हैं वो मृत जीवी पोषण कहलाता है, जिसमें फफूंदी, कवक जो मरने के यानी कभी कभी आपके रोटी में फफूंद लग जाती है तो वो सभी इसी टाइप के अंदर आते हैं। वहीं परजीवी यानी परजीवी अन्य जीवों के शरीर के अंदर, अन्य जीवों के शरीर के अंदर या बाहर उनको बिना मारे अपना पोषण प्राप्त करते हैं, जिसमें अमरबेल, जूं ये आपके सामने यहाँ पर आते हैं, जो आपके वो भोजन ग्रहण करते हैं लेकिन वो अपने जीव को नहीं मारते हैं। तो यहाँ पर अब हमारे सामने ये अमीबा आपको देखने को मिलता है कि अमीबा किस टाइप से होता है। ये है हमारे सामने यहाँ अमीबा और ये एक खाद्य सामग्री है। तो इसमें क्या किया जाता है, मैं आपको जूम करके आपको बताऊं तो अमीबा क्या करता है कि किसी भी खाद्य सामग्री को अगर अमीबा खाता है तो उस खाद्य सामग्री को इस टाइप से चारों ओर से कवर कर लेता है, फिर अपने अंदर एंट्री ले लेता है। अपने अंदर उस चीज़ को लेने के बाद फिर यहाँ पर उसका पोषण करता है और अपने अंदर ही उस चीज़ को समा लेता है, जैसा कि आपने यहाँ पर देखा। और ये कुछ इस टाइप से अमीबा की जो प्रक्रिया है वो कुछ इस टाइप से हुई है। अमीबा ने इस चीज़ को कुछ इस टाइप से अपने अंदर ले लिया है और फिर नेक्स्ट में अमीबा के अंदर जो भोजन का खाद्य कण है वो अंदर चला गया और एंड स्टेज पर ये हमारे पास कुछ इस टाइप से चला जाता है और बाद में अमीबा इसी को अपने अंदर यहाँ पर निष्कासित कर लेता है। यानी ये प्रोसेस के अंदर भोजन को ग्रहण किया जाता है। तो इसका जो लाइफ साइकिल है प्रोसेस कुछ इस टाइप से आप इसको देखें तो यहाँ पर हमने इसको डिटेल वाइज आपको सामने यहाँ पर मिल रही है इंफॉर्मेशन कि भोजन को अपने यहाँ पर इनके नाम है ये पादाप की सहायता से वो घेर लेते हैं, घेर लिया उसने। उसके बाद में खाद्य रक्तिका यानी उसके जरिए वो खाद्य रक्तिका यानी वो उस चीज को कवर कर लेते हैं। खाद्य रक्तिका में जटिल पदार्थ का विघटन सरल पदार्थों में किया जाता है और बचा हुआ अपच कोशिकाओं की सहायता से गति करता है और ये पदार्थ शरीर के अंदर निष्कासित कर लिया जाता है। तो कुछ इस टाइप से अमीबा इस चीज का पोषण करता है जो आपने देखा। इसके बाद में यहाँ पर हमारे सामने एक और पोषण का तरीका है जो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट क्लास के अंदर बच्चों हम बात करने वाले हैं पोषण, ह्यूमन यानी मनुष्य का पोषण कैसे होता है वो बात करने वाले हैं नेक्स्ट सेशन में, जिसमें हम बात करने वाले हैं आपके सामने यहाँ पर ये डाइजेस्टिव सिस्टम की, कि डाइजेस्टिव सिस्टम कैसे वर्क करता है, कैसे कार्य करता है, वो हम नेक्स्ट क्लास के अंदर बात करने वाले हैं। I hope अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया हो, अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि ऐसी ही इंफॉर्मेटिव क्लासेस हम आपके लिए लाते रहते हैं, आपके लिए बहुत फायदेमंद रहती है। अगर आप 10th class में पढ़ रहे हैं या इन फ्यूचर में अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ह्यूमन एनाटॉमीज की काफ़ी बार हमसे इंफॉर्मेशन ली जाती है, जिसमें हमें डाइजेस्टिव सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम, ऐसे करके काफ़ी सिस्टम्स की, यानी हमारे सभी सिस्टम्स की इंफॉर्मेशन हमसे ली जाती है। तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इन फ्यूचर में हम हर एक पार्ट्स की क्लासेस लेने आने वाले हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट क्लास में, जिसमें हम बात करने वाले हैं ह्यूमन बॉडीज में डाइजेस्टिव सिस्टम की। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट क्लास।